हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाते हैं गाजर और मिर्च का चटपटा और स्पाइसी अचार। गर्मी के दिनों में अचार खाने का मन करता है तो चलिए हम फटाफट अचार बनाते हैं। जो भी हमारे किचन में सामान है, मसाले, उसी से हम बना के इसको तैयार करते हैं। हमने यहाँ पर आधा केजी मिर्च ली है, हरी मिर्च और गाजर ली है। इन दोनों को हमने धो के सुखा लिया है धूप में। तो पहले हमने इसको अच्छे से धो लिया था और फिर इसको सुखा लिया है। अभी हम एक छीलर की सहायता से गाजर को अच्छे से छील लेते हैं। इनका छिलका उतार के साइड में कर देते हैं। तो इनको छील के हम तैयार कर लेते हैं। अभी हम इसको काट के तैयार कर लेते हैं पहले। तो हमें इसके छोटे छोटे पीसेस करने हैं, ज़्यादा बड़े भी नहीं करने हैं। तो इस तरीके से हम इसको काट के तैयार कर लेते हैं। तो ज़्यादा बड़े पीसेस करेंगे तो मसाले इनके अंदर तक नहीं जाएगा, इसीलिए हमें ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे करने हैं। तो इस तरह से काट के हम तैयार कर लेते हैं। गाजर का जो भी बीज का पार्ट होता है हार्ड वाला, उसको निकाल के हम साइड कर देंगे। तो लगभग गाजर हमारे सॉफ्ट हैं, लेकिन कोई ऐसा गाजर निकल सकता है जिसमें हम बीज का पार्ट इस तरीके से निकाल के तैयार कर देंगे। तो ये देखिए ऐसे निकलता है तो उसको हम साइड कर देंगे। तो ये मिर्च को भी हम काट के छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं। एक मिर्च के हम चार हिस्से करेंगे बीच से ऐसे कट करके, तो उसको इस तरह से काट देंगे क्योंकि हमारी मिर्च बहुत लंबी है। अगर आपके पास छोटी मिर्च हो तो आप उसको दो ही टुकड़े कर सकते हो, लेकिन मैं इसके चार टुकड़े करूँगी इस तरीके से। तो सारी मिर्च को हम काट के तैयार कर देंगे और इसको धूप में दो से तीन घंटा हम सुखा लेंगे। आजकल धूप बहुत तेज़ है तो दो से तीन घंटा काफ़ी है इसके लिए, तो ताकि इसका मॉइस्चर अच्छे से ख़त्म हो जाए। अगर इसमें मॉइस्चर नहीं रहेगा तो अचार हमारा लॉन्ग टाइम तक चल सकता है। अगर मॉइस्चर रहेगा तो अचार हमारा ख़राब हो जाएगा, इसीलिए इसको धूप में सुखाना बहुत ज़रूरी है। आप इसको पंखे के नीचे भी रख सकते हो, तो हम इसको धूप में रखते हैं अभी। तो हमने मसाले ली हैं, लाल मिर्च ली है कश्मीरी, हल्दी पाउडर, नमक, ये कलौंजी ली है, ये हमने मैथी दाना, राई और ये पीली सरसों और सौंफ लिया है। जो भी आपके घर में मसाले हो, ये सारे मसाले हमारे किचन में वैसे भी रहते हैं, तो आप अपने हिसाब से मसाले कम या ज़्यादा कर सकते हो। जो इसमें आपके पास नहीं हो उसको आप स्किप भी कर सकते हो। तो अभी हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे, इस पर थोड़ा कलौंजी डाल देते हैं और इसको हल्का हल्का भून लेते हैं। अगर आप मसालों को इस तरह से भून भूनोगे तो आपका अचार ख़राब भी नहीं होगा और मसालों में अच्छी सी खुशबू भी आ जाती है। तो हमें इसको भून के निकाल देना है, ज़्यादा नहीं भूनना है।
तो इसको हम निकाल देते हैं। इसी कढ़ाई में हमें ये मैथी दाना लिया है हमने, राई ली है, इसको भी डाल देते हैं। पीली सरसों ली है, इसको भी ऐड कर देंगे। और ये सौंप ली है हरी वाली, इसको भी डाल देंगे। आपके पास जो भी इसमें मसाले नहीं हैं उसको आप स्किप कर सकते हो, उसकी जगह आप अपने मनपसंद मसाले भी ऐड कर सकते हो। तो इनको हम धीमी आंच में एक मिनट तक भूनेंगे ताकि इसमें अच्छा सा कलर भी आ जाए और अच्छी सी खुशबू भी आ जाएगी। तो ऐसा करने से आपका अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो मसालों का कच्चापन भी दूर हो जाएगा। वैसे भी सारे मसाले हमारे ड्राई हैं। तो इनको निकाल के हम एक मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इनका हमें दरदरा पाउडर बना लेना है। ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हमें इसको दरदरा ही पीसना है। तो सारा मिक्सी के जार में निकाल देते हैं, थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इसी कढ़ाई में हम सरसों का तेल है ये, इसको गर्म कर लेते हैं। तो सरसों का तेल हमारा गर्म हो गया है, देखिए गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं, थोड़ा ठंडा हो जाए। अब हमें इसमें हींग डालनी है, तो बहुत अच्छी खुशबू आएगी, इसलिए हींग डाल देते हैं हम और लॉन्ग टाइम तक आपका अचार भी चलेगा। तो इसको अलग अलग निकाल देते हैं। ये देखिए हमने इसका दरदरा पेस्ट तैयार कर लिया है, ये देखिए। तो हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है। अब इसमें हम कलोंजी ऐड कर देते हैं। ये लाल मिर्च कलर के लिए लिया है हमने, अच्छा कलर आएगा अचार में, इसको डाल देते हैं। तो ये हल्दी पाउडर लिया है और ये हमने नमक लिया है। तो नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो हमने मसाले मोटे ही पीसे हैं, अचार में मोटे ही मसाले अच्छे लगते हैं, ज़्यादा बारीक हमने इसको नहीं किया है। तो सारे मसाले हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर मसाला ज़्यादा हो तो आप इसको निकाल के बंद करके एक डब्बे में रख सकते हो। देखिए 3 घंटे हमने इसको धूप में रखा है तो ये सूख चुके हैं अच्छे से, इनका मॉइस्चर पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। देखिए सूख चुके हैं ये, तो इनको आप ज़रूर धूप में रखिए, आपका अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो ये सूख चुके हैं और तेल हमारा ठंडा हो चुका है, हमने ज़्यादा तेल नहीं लिया है। तेल अपन हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अभी हम इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। तो ये मसाले हम थोड़े थोड़े करके ऐड करेंगे और इनको अच्छे से हम मिला देते हैं। तो अच्छी तरह से हम तेल में इन मसालों को मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो सारे मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। इस तरह से हम करची से इनको चला लेते हैं। तो मसाले तेल में अच्छे से घुल जाए, फिर हमें इसमें गाजर ऐड करना है। तो पूरी तरह मिल चुके हैं, ये देखिए। अब हमें इसमें गाजर ऐड करना है, तो हम गाजर को भी डाल देते हैं इसमें।
और इसको भी मिला लेते हैं। तो हम करछी की सहायता इनको सहायता से इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देते हैं। तो हमें कम कम ही ऐड करना है पहले। इस तरह से हम धीरे धीरे इसको मिलाते रहेंगे। तो अचार हमने ज़्यादा बना रखा है तो हमें धीरे धीरे ही ऐड करना है इसमें। इस तरह से हम पाँच से छः मिनट हमें इसको अच्छे से घुमा लेना है ताकि मसाले अच्छे से अचार और मिर्च में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, इसको हमें मिलाते रहना है। तो चार से पाँच मिनट हो गया है, हमने इसको अच्छे से मिला लिया है इसमें इस तरीके से। देखिए, अभी हम इसमें नींबू का रस डाल देते हैं खटास के लिए। आप विनेगर भी ले सकते हो। तो इसको हम पूरा डाल देते हैं छान के। ये देखिए, बहुत ही अच्छी, बहुत अच्छे से खटास होगा अचार में। तो नींबू का रस ज़रूर डालिए। इसको भी हम मिला देते हैं अच्छे तरीके से। ये देखिए, तो हमने इसको मिला दिया है। आप इसको किसी डब्बे में रख के धूप में रख दीजिए दो से तीन दिन तक, फिर आप अचार को खा सकते हो। तो धूप में रखना बहुत ज़रूरी है। इसके ऊपर से एक कपड़ा बांध दीजिए। आप कोई भी बर्नी में इसको रखोगे तो ऊपर से कॉटन का कपड़ा बांध दीजिए और इसको दो से तीन दिन तक धूप में रखिए। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चटपटा और स्पाइसी अचार हमारे बन के तैयार हो चुका है। इसमें आप पानी का हाथ बिल्कुल ना लगाइए, जूठे चम्मच बिल्कुल ना डालिए, तो अचार आपका लॉन्ग टाइम तक ज़रूर चलेगा। तो आप इसको एक डब्बे में बंद करके रख दीजिए। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।